सो हे गाइस, स्वागत है फिर से एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में आपको bixiop का जो न्यू Thumbnail है अभी का, उसका ट्यूटोरियल मैं आपको देने वाला हूँ। बहुत ज़्यादा आसान Thumbnail है, PicsArt का यूज़ करके हम बनाएंगे। सो आप इस वीडियो को एंड तक देखना। आप देख सकते हो कितना मस्त Thumbnail है, यही सिखाऊंगा। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपना PicsArt ओपन कर लेना है, उसमें एक बैकग्राउंड के लिए स्क्रीनशॉट आप ऐड कर लेना और इसको ऐड करने के बाद आप चले जाना टूल्स पर, फिर क्रॉप पर और सिक्सटीन रेशियो नाइन को सेलेक्ट करके इसको राइट क्लिक कर देना। देन अभी क्या करना, आप एफएक्स पे आ जाना, यहाँ से बी एन डब्ल्यू पे आकर जो B N W H I C O N है ना, थर्ड वाला, ये वाला आपको सेलेक्ट करना, थर्ड वाला है ना, ये वाला। इसको सेलेक्ट करने के बाद आपको जो ऊपर की साइड में थर्ड नंबर पर बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको जाना है यहाँ से ब्लर पर और आपको जो फर्स्ट वाला ब्लर है उसी को सेलेक्ट करना है और इसका जो ब्लर का अमाउंट रखना है आपको फाइव या सिक्स इतना ही रख लेना ना, बाकी राइट क्लिक कर देना। अभी हम जाएंगे यहाँ से स्टिकर पर और यहाँ से हमको सर्च करना है बिगनेट। तो बिगनेट सर्च करने के बाद यहाँ से थोड़ा सा नीचे हमको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे हमको ये वाला विग्नेट मिल जाएगा सिक्सटीन रेशियो नाइन में। तो इसको डाउनलोड करके इसको हमको अपना फुल स्क्रीन पर इसको सेट कर लेना है इस तरीके से ना। देन अभी हम एक और बार स्टिकर पर जाएंगे और फिर से भाई हमको स्टिकर विग्नेट सर्च करना है और जो सेकंड वाला इसको डाउनलोड कर लेंगे और जिधर भी हमको कैरेक्टर रखना है ना वहाँ पे इस तरीके से इसको हम इसका साइज़ बड़ा कर लेते हैं पहले और कुछ इस तरीके से रखेंगे जिससे साइड से हमारा ब्लैक आ जाए पूरा, जहाँ पर भी हम कैरेक्टर यूज़ करेंगे वहाँ पर। सो कुछ इस तरीके से हमको रखना है ना, ऐसे आप रख लेना। बाकी इसको राइट क्लिक कर देंगे, बैकग्राउंड अपना रेडी हो चुका है। अभी हमको जो कुछ ऐड करना ऊपर से वो हम ऐड करेंगे, जैसे कि अपना सबसे पहले हम ऐड फोटो पे जाएंगे और अपना स्क्रीनशॉट हम ऐड करना चाहते हैं ना जो भी, उसको ऐड कर लेंगे। जैसे कि ये वाला स्क्रीनशॉट इसको मैं ऐड कर लेता हूँ। क्रॉप पर जाकर पहले इसको मैं अच्छे से कट कर लूँगा जिस तरीके से हमको चाहिए अपने Thumbnail पर, उस तरीके से ना कट कर लिया है। कट करने के बाद इसको पहले सेट कर लेना है, तो इस जगह पे आप सेट कर लेना है ना। और फिर आपको क्या करना है, इसके बॉर्डर पर आपको जाना है, बॉर्डर का कलर आप रख लेना है ऐसे ब्लैक कलर। और फिर इसका क्या करना है, आपको एक डुप्लीकेट करना है, तो इस पर क्लिक करना, लेयर पर टैप करके इसका डुप्लीकेट कर लेना। और डुप्लीकेट करने के बाद क्या करना है कि हमको इसके बॉर्डर पर आ जाना है और इसका जो बॉर्डर का कलर अभी हमको जो हमारा थीम है Thumbnail का वो रख लेना, जैसे मैं पिंक रख लेता हूँ। अभी हम इसको इसी के ऊपर रिप्लेस कर लेंगे जो अपना स्क्रीनशॉट है उसके, और इसको मूव डाउन कर देना है। और फिर क्या करना है कि जो हमारा स्क्रीनशॉट है ना उस पर क्लिक करके इसको हमको थोड़ा सा मूव कर लेना है। जो अपना स्क्रीनशॉट है ना उसको थोड़ा सा हम ऊपर कर देंगे, जिससे हमारे जो नीचे की साइड में जो लाइन आ जाएगी पिंक वाली वो काफ़ी अच्छी लगेगी देखने में, है ना, कुछ इस तरीके से। अभी हम शेप पर टैप करेंगे और इसको इस तरह से बड़ा कर लेंगे और इसको कर देंगे मूव डाउन, है ना। और फिर इसका जो कलर रखेंगे हम ब्लैक कलर, फिर इरेज वाला बटन इस पर टैप करके इन्वर्ट पे टैप कर देंगे, हार्डनेस को वन कर लेंगे। और इस तरीके से क्या करना है, अपना जो स्क्रीनशॉट है ना उसकी चारों तरफ इस तरह से हमको इसको अप्लाई कर लेना है, जिससे कि इसमें शेडो आ जाएगी अपने स्क्रीनशॉट के नीचे, काफ़ी अच्छी लगेगी देखने में। तो इतना करने के बाद राइट क्लिक कर देंगे, प्लस पे टैप कर देंगे। अभी इतना मार हो चुका है बैकग्राउंड है ना, तो इसको हम राइट क्लिक कर देते। अभी हमको अपना टेक्स्ट लिखना है, जो भी टाइटल है वो, तो उसके लिए हम अपने टेक्स्ट पे जाएंगे सो यहाँ से हम चलते हैं अपने टेक्स्ट पर। टेक्स्ट पर जाने के बाद जो भी टाइटल हमको चाहिए वो यहाँ से लिख लेना है। जैसे कि मैं लिखूंगा बैक टू बैक क्लचेज, है ना। सो पहले तो मैं यहाँ से बैक टू बैक यहाँ से लिख लेता हूँ, क्लचेज मैं बाद में लिखूंगा। तो पहले लिख लिया मैंने बैक टू बैक। और इसमें font आप अपने अकॉर्डिंग कोई भी यूज़ कर सकते हो, बट जो font मैं इसमें अभी यूज़ कर रहा हूँ फिलहाल वो है इम्पैक्ट, है ना, ये वाला मैं यूज़ कर रहा हूँ। कलर्स पे जाना है और ग्रेडियंट पे जाने के बाद जो ब्लैक वाला कलर है ना उस पर हमको टैप करना है। इसको ग्रे कर लेना है, वाइट तो हम वाइट रहने देंगे और इसको ग्रे कर लेंगे। और इसको क्या करना है, सेट कर लेना जहाँ पर भी आपको चाहिए। तो इसको हम स्क्रीनशॉट के ऊपर ही रखेंगे, यहीं पे हमको अपना टाइटल चाहिए तो इस जगह पे मैं इसको रख लेता हूँ, है ना, इस तरीके से। और अभी क्या करेंगे कि पहले इसका मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ एक, और इस पर डबल टैप करेंगे और डबल टैप करने के बाद इसको इस तरह से आएगा तो इसको कट कर लेना और जो अपना नेक्स्ट टेक्स्ट है वो लिख लेना, जैसे क्लचेज, क्लचेज मैं यहाँ से लिख लेता हूँ। इसको मैंने लिख लिया है। लिखने के बाद अभी इन दोनों को सेट कर लेना। पहले मैं इन दोनों को अच्छे से सेट कर लेता हूँ बराबर से, है ना। अभी ठीक है। फिर इसके कलर पर जाना है और जो वाइट कलर है उस पर टैप करके इसको येलो कर लेना है और जो ग्रे कलर था ना उसको ऑरेंज कर लेना है इस तरीके से। अभी आपको क्या करना है, नीचे आना है, यहाँ पे आपको पर्सपेक्टिव वाला बटन दिखेगा, इस पर टैप करना और जो पॉइंट्स आएंगे ना चारों तरफ उनको कुछ इस तरीके से खींच के जो भी अपना टेक्स्ट का डिज़ाइन है वो आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। जैसा डिज़ाइन आपको पसंद आए तो उसके अकॉर्डिंग इसको खींच के आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो। ऊपर वाले में मैं सेम भाई पर्सपेक्टिव पे जाके इसको भी थोड़ा बहुत कर लेता हूँ, अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना आपको जैसे भी चाहिए। सो मैंने कुछ इस तरीके से कर लिया है। देन बाकी इतना सब कुछ हमारा हो चुका है। अभी हमको जाना है शेप पर, इसके क्यों नहीं हमको बैकग्राउंड चाहिए तो इसलिए हम शेप पर टैप करेंगे और ये वाला शेप हमको सेलेक्ट कर लेना है, इसका कलर कर देना ब्लैक कलर। और फिर अपना जो टेक्स्ट हमने लिखा है ना उसके पीछे आपको कुछ इस तरीके से रखना है जैसे मैं रख रहा हूँ। सो इस तरह से आपको रख लेना है और इसको क्या करना है, मूव डाउन कर देना अपने टेक्स्ट से नीचे और इसको खींच के अपना जितना भी टेक्स्ट लिखा हुआ है ना उतने पर रख देना। और एक बात का ध्यान रखना, टेक्स्ट से बाहर नहीं जाना चाहिए, बस टेक्स्ट के अंदर अंदर ही रहना चाहिए हमारा जो बैकग्राउंड है वो। जैसे मैं कर रहा हूँ ना, आप भी देख लीजिए, ध्यान से कीजिएगा इस तरीके से। अभी इसका हम क्या करेंगे, एक और डुप्लीकेट कर लेंगे और इसको नीचे वाला जो टेक्स्ट हमारा उस पर भी इसी तरीके से रख लेंगे जैसे हमने ऊपर वाले पे रखा था। चलो ये अपना हो चुका है ना। इसको करने के बाद प्लस पे हम टैप कर देंगे और इस पर टैप करने के बाद हमको शेप पर टैप करना फिर से और इसको इस तरह से बड़ा कर लेना पूरा और लेयर पर टैप करके इसको कर देना आपको मूव डाउन। अपना जो बैकग्राउंड हमने ऐड किया था और टेक्स्ट से नीचे ना, और इसका जो कलर आपको रख लेना है ब्लू कलर। और फिर इसको प्लस पे टैप करके यहाँ से जो सेव वाला बटन है उस पर क्लिक कर करके इसको सेव कर लेना हमको। और सेव हमारा हो चुका है तो हमें हम बैक आएंगे और जो भी जो भी हमने ऐड किए थे ना टेक्स्ट वगैरह सब, इसको सबको हम डिलीट कर लेंगे यहाँ से। तो इनको मैं सभी को डिलीट कर लेता हूँ इस तरह से ना, डिलीट हो चुका है। अभी हम ऐड फोटो पे जाएंगे। ऐड फोटो पे जाने के बाद जो अभी हमने सेव किया था ना टेक्स्ट, उसको ऐड कर लेना है। इसको ऐड करने के बाद क्रॉप पर जाना है और इसको इस तरह से कट कर लेना अपने टेक्स्ट के पास से ना, ऐसे कट करने के बाद रिमूव बीजी पर जाकर रिमूव बैकग्राउंड पर हम टैप कर देंगे, जिससे हमारा जो ब्लू वाला बैकग्राउंड है वो रिमूव हो जाएगा कुछ इस तरीके से ना। अभी टेक्स्ट अपना आ चुका है, सो इसको हम रख लेते हैं कुछ इस तरीके से। और फिर हम जाएंगे यहाँ से इसके बॉर्डर पर, बॉर्डर का कलर कर देंगे यहाँ से ब्लैक कलर और इसका जो साइज है वो अराउंड ट्वेंटी रख लेंगे और इसको हम सेट कर लेंगे अच्छे से जहाँ का भी हमको चाहिए उस तरीके से। सेट करने के बाद क्या करना है कि हमको इसका एक डुप्लीकेट करना है।
यहाँ से डुप्लीकेट कर लेते हैं इसी को, और जो इसका बॉर्डर है ना उस पर टैप करके इसका कलर हम थीम के अकॉर्डिंग, जैसे पिंक था ना तो पिंक कर लेता हूँ, और इसी के ऊपर इसको हम रखेंगे, इसको मूव डाउन कर देंगे इस तरीके से। और फिर जो ऊपर वाला हमारा टेक्स्ट है उसको थोड़ा सा हम यहाँ से हिला लेंगे, थोड़ा सा ऊपर नीचे कर देंगे, जिससे इस तरह से हमारी लाइनिंग आ जाएगी, बैकग्राउंड में शेडो इफेक्ट आएगा ना तो देखने में काफ़ी अच्छा लगेगा ना इस तरीके से। और जो भी एक्स्ट्रा पार्ट है उसको हम इरेज कर लेते हैं। यहाँ से देख लीजिए इधर एक्स्ट्रा आ चुका है, तो इसको मैं इरेज कर लेता हूँ फटाफट से यहाँ से। चलो अपना काम हो चुका है ये वाला। तो टेक्स्ट भी अपना रेडी है, अपना अभी लास्ट काम बचा है जो कि अपना कैरेक्टर ऐड करना, सो वो भी हम कर लेते हैं। उसके लिए हम क्या करेंगे, उसको पहले डन कर लेते हैं। अभी हम ऐड फोटो पे जाएंगे और जो भी कैरेक्टर हमको ऐड करना है thumbnail में वो कैरेक्टर हम यहाँ से ऐड करेंगे। जैसे कि मैं ये वाला कैरेक्टर यूज़ कर रहा हूँ, सो इसको ऐड कर लूँगा। ऐड करने के बाद रिमूव बीजी पर जाएंगे पहले और रिमूव बैकग्राउंड पर टैप कर देंगे, जिससे अपने कैरेक्टर का पीएनजी बन जाएगा। तो बन चुका है। अभी इसको हमको सेट कर लेना है जहाँ पर भी हमको चाहिए। सो यहाँ पर इसको हम रखेंगे। इस तरह से करने के बाद क्या करना है, प्लस पे टैप कर देना है, फिर स्टिकर पे जाना है, स्टिकर वाले बटन पर हम यहाँ से टैप करेंगे और स्टिकर पे जाने के बाद यहाँ से हमको सर्च करना है स्मोक, है ना, स्मोक आपको सर्च करना है, देख लीजिए स्मोक। तो यही आप सर्च कर लेना। सर्च करने के बाद आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर आपको मिल जाएगी ये वाली स्मोक, इसको आप डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद इसको अपने कैरेक्टर के ऊपर रखना, लेयर पर टैप कर देना, इसको कर देना मूव डाउन। फिर यहाँ से आना इसके ब्लेंड पर, तो पहले इसको सेट कर लेंगे। अभी यहाँ से हम इसके ब्लेंड पर आएंगे, लास्ट में ऐड का ऑप्शन है उस पर इसको हमको सेलेक्ट रखना है और लेयर पर टैप करके इसका हम कर लेंगे डुप्लीकेट और इसी के ऊपर इसको रखेंगे, मूव डाउन कर देंगे। और इस तरह से अब अपने अकॉर्डिंग आप अच्छे से सेट कर लेना, जिससे अच्छे से ग्लो आ सके अपने कैरेक्टर के पीछे, है ना। तो आप देख लेना किस तरीके से आपको अच्छा लगे उस तरह से सेट कर लेना। Then इतना करने के बाद अभी हम शेप पर जाएंगे और शेप पर जाने के बाद क्या करना है कि इसको पहले बड़ा कर लेना, अपना पूरे कैरेक्टर को इसे ऐड कर देना है और कलर को रख लेना है पिंक कलर थीम के अकॉर्डिंग। और फिर ब्लेंड पर जाकर इसको हम वही ऐड पर रखेंगे और फिर इरेज पे टैप करेंगे, इन्वर्ट पे हार्डनेस को बंद कर लेंगे और अपना जो कैरेक्टर है ना उसके चारों तरफ उसके जो भी आउटलाइंस है ना उस पर इस तरीके से इसको हमको अप्लाई करना है, देख लीजिए। सो इस तरह से आप भी अपने कैरेक्टर के चारों तरफ इसको अप्लाई कर लेना, जिससे अपने कैरेक्टर पे पिंक ग्लो आएगा, जो कि काफ़ी अच्छा लगेगा देखने में। कुछ इस तरीके से अपना हो चुका है। तो अभी इरेज पे टैप करना, हार्डनेस को भाई वन रहने देना और कैरेक्टर के नीचे की साइड से इसको हमको इरेज करना है, क्योंकि नीचे हमको ग्लो नहीं चाहिए, ऊपर ही रखना है। इतना करने के बाद अभी क्या करना है कि आप रिस्टोर पर टैप करना है, इसकी जो ओपेसिटी है उसको कम कर लेना अराउंड थर्टी परसेंट। और इस तरह से आपको अपने कैरेक्टर के बाहर की तरफ इस तरह से अप्लाई करना है, जिससे अपने कैरेक्टर पर भी इस तरह से लाइटिंग आएगी ना, तो अच्छा लगेगा देखने में। तो इस तरह से आप भी कर लेना ना। बाकी इतना करने के बाद इसको हम राइट क्लिक कर देते हैं, अपना ये काम भी कंप्लीट हो चुका कैरेक्टर का अभी, तो इसको डन कर लेते हैं। अभी क्या करना है कि आप स्टिकर पर चले जाना, सर्च वाले बटन पर टैप करके आप बिगनेट सर्च करना और जो सेकंड वाला है इसको डाउनलोड करके इसको आपको क्या करना है इस तरीके से रखना, देख लीजिए हल्का सा रोटेट करके अपने कैरेक्टर के पास इस तरीके से इसको रखना है, जिससे कैरेक्टर के नीचे फेड आएगा, है ना, ब्लैक कलर का, जो देखने में अच्छा लगेगा। इस तरह से आप भी कर लेना। तो इसको राइट क्लिक कर देंगे। Then अभी हमारा thumbnail रेडी है। बाकी जो कुछ आप ऐड करना चाहते हो वो इसमें ऐड कर सकते हो, जैसे कि मैं स्टिकर पर जाकर यहाँ से पबजी सर्च करके यहाँ से जो कॉन्करर फ्रेम है उसको डाउनलोड करके यहाँ से रख लूँगा। तो जहाँ का भी मुझको रखनी होगी वहाँ पे मैं रख लूँगी, और डुप्लीकेट कर करके जहाँ भी मुझे चाहिए मैं इसका एक और डुप्लीकेट कर लेता हूँ, एक यहाँ पर रख लेता हूँ और एक और डुप्लीकेट करके यहाँ पे, और जहाँ भी मुझको चाहिए वहाँ पे रख लेता हूँ। इस तरह से मैंने रख लिया है। और एक BGMI का लोगो भी मैं यहाँ से डाउनलोड करके यहाँ पे लगा देता हूँ। चलो ये अपना हो चुका है थंबनेल रेडी, तो इसको हम राइट क्लिक कर देते हैं, है ना। एक काम और करना है आपको, क्या करना है, एपेक्स पे आ जाना आप, यहाँ से ब्लर पर आना, लास्ट में मोशन ब्लर उस पर टैप करना, फिर इरेज वाले बटन पर टैप करना, फिर इन्वर्ट पर, और जिस भी फ्रेम पे आपको ब्लर चाहिए ये वाला और एक इस पर ना, दोनों पर मैं ब्लर कर देता हूँ, बाकी ठीक है। आप इसको हम राइट क्लिक कर देते हैं। अभी हमारा थंबनेल बिल्कुल रेडी है, आप देख सकते हो थंबनेल बिल्कुल हमारा रेडी हो चुका है। आपको कुछ नहीं करना, बस एक काम और आपको करना है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थंबनेल बनाने के बाद आपको टूल्स पे आ जाना है, ए आई इनहेंस पे जाके इसकी क्वालिटी को बढ़ा लेना है, है ना। तो ये वाला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्वालिटी को जरूर बढ़ाना। तो देख सकते हो आप यहाँ से हमारी क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो चुकी है, इस तरह से आप बढ़ा सकते हो। बाकी इसको हम सेव कर लेंगे और इस थंबनेल को आप और भी अच्छा बनाना चाहते हो, है ना, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लाइटरूम का प्रीसेट दे दूंगा, तो उसको आप अप्लाई कर लेना, इस तरह से हो जाएगा अपना थंबनेल। सो दोस्तों बस आज के लिए इतना ही था। वीडियो कैसी लगी कमेंट बता देना, पसंद आए तो लाइक कर लेना और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। Thanks for watching, bye bye.